PM Modi ने लाल किले पर दसवीं बार फहराया तिरंगा। लाल किले से PM Modi कर गए बड़ी चूक। लाल किले पर दिए भाषण से बुरे फंसे PM Modi. पूरा देश सतहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस का जश्न मना रहा है। PM Modi ने भी लाल किले से दसवीं बार देश को संबोधित किया। PM Modi का ये भाषण अब तक का सबसे लंबा भाषण था। इस भाषण में वो विपक्ष पर निशाना साधते साधते एक बड़ी गलती कर गए। PM Modi ने भरोसा जताया कि वो अगले साल लाल किले की प्राचीर से एक बार फिर राष्ट्र को संबोधित करेंगे और जनता से किए गए वादों की प्रगति उनके सामने पेश करेंगे। क्या ये मोदी का इंडिया गठबंधन से डर था या फिर ओवर कॉन्फिडेंस में PM Modi ये बात कह गए? इस पर करेंगे विस्तार से चर्चा। नमस्कार, मैं हूं परवीन शेख, आप सभी का हमारी स्पेशल रिपोर्ट में बहुत बहुत स्वागत है। PM Modi के अगले साल 15 अगस्त को इसी लाल किले से देश की उपलब्धियां आपके सामने रखने वाले बयान पर कांग्रेस अध्यक्ष Mallikarjun Kharge ने उन्हें घेरते हुए कहा, वो अगले साल एक बार फिर राष्ट्रीय ध्वज फहराएंगे, लेकिन अपने घर पर फहराएंगे।
नहीं, वो अगले साल फिर झंडा फहराएंगे, अपने घर के ऊपर फहराएंगे।
खड़गे यहां कहां रुकने वाले थे। उन्होंने PM Modi के अहंकार में डूबे इस बयान पर आगे कहा, हर आदमी यही कहता है कि बार-बार जीत कर आऊंगा, लेकिन हारना जीतना मतदाताओं के हाथ में है। वो झंडा फहराने की बात कर रहे हैं जबकि वो अहंकार की बात है। वो अगले साल झंडा फहराएंगे, लेकिन अपने घर पर फहराएंगे। कांग्रेस संगठन महासचिव केसी वेणुगोपाल ने कहा, 2024 में लाल किले पर झंडा कौन फहराएगा, इसका फैसला जनता करेगी। 2024 का इंतजार कीजिए। लाल किले की प्राचीर से 77वें स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर राष्ट्र को संबोधित करते हुए PM Modi ने कहा, अगली बार 15 अगस्त को इसी लाल किले से मैं आपको देश की उपलब्धियां, आपके सामर्थ्य, आपके संकल्प, उसमें हुई प्रगति, उसकी सफलता और गौरवगान पूरे आत्मविश्वास के साथ आपके सामने प्रस्तुत करूंगा। अब PM Modi का यही बयान उनकी फजीहत करा रहा है, क्योंकि भारत एक लोकतांत्रिक देश है। यहां हर पांच साल बाद देश की जनता तय करती है कि कौन इस देश की सत्ता पर काबिज होगा। लेकिन PM Modi ने तो देश की मौजूदा व्यवस्था को ही धता बताते हुए अपनी जीत का दावा कर दिया। चलिए एक बार फिर देखते हैं कि PM Modi ने लाल किले की प्राचीर से क्या कहा। 2014 में मैंने परिवर्तन का वादा किया और पूरा किया। 2019 में आपसे फिर आशीर्वाद लिया। परफॉर्मेंस मुझे दोबारा ले आई। आने वाले पांच साल अभूतपूर्व विकास के हैं। अगली बार 5 अगस्त को इसी लाल किले से देश की उपलब्धियां, आपके सामर्थ्य, संकल्प, उसकी सफलता के गौरवगान, उससे भी अधिक आत्मविश्वास के साथ आपके सामने प्रस्तुत करूंगा। मेरे परिवारजनों, मैं आपके बीच से निकला हूं, मैं आपके लिए जीता हूं। अगर सपना भी आता है तो आपके लिए आता है। मैं पसीना बहाता हूं तो आपके लिए बहाता हूं। मैं इसलिए कर रहा हूं, आपके परिवार के सदस्य के नाते मैं आपके दुख को देख नहीं सकता। मैं आपके संकल्प को सिद्धि तक ले जाने के लिए आपका सेवक बने रहने का संकल्प लेकर चला इंसान हूँ।
2024 चुनाव अब नजदीक है। ऐसे में PM Modi के इससे पहले नौ बार दिए गए भाषणों में जो वादे और दावे किए गए थे वही अब तक सवालों में हैं। उनके किए गए उन वादों पर आज भी देश पूछ रहा है कि क्या हुआ हर साल दो करोड़ नौकरियों का, क्या हुआ काले धन का और क्या हुआ पंद्रह पंद्रह लाख रुपए गरीबों के खाते में आने का। इसलिए पीएम के इस साल दिए गए भाषण को लोग चुनावी भाषण करार दे रहे हैं। राबड़ी आवास पर आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने कहा कि 2024 के बाद अगली सरकार इंडिया गठबंधन की बनेगी। वहीं मोदी के तिरंगा फहराने पर आरजेडी के मुखिया लालू प्रसाद यादव ने तंज कसा। लालू प्रसाद यादव ने कहा कि मोदी आखिरी बार लाल किले पर तिरंगा फहरा रहे हैं, वो अगली बार लाल किले से झंडा नहीं फहरा पाएंगे, उनका समय खत्म हो चुका है। दरअसल इससे पहले जेडीयू ने ट्विटर पर एक वीडियो शेयर किया था। वीडियो में कहा गया था कि प्रधानमंत्री का लाल किले से ये आखिरी भाषण होगा। वहीं जेडीयू अध्यक्ष ललन सिंह ने भी कहा कि लाल किले की प्राचीर से PM Modi का ये आखिरी भाषण है। उन्होंने ट्वीट करके लिखा है, आदरणीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी, आपका कहना है कि 2024 में अगर सत्ता में आए तो देश विश्व में तीसरा संपन्न देश होगा, जबकि सबको पता है ये आपका 2024 के लिए सिर्फ जुमला है। आपने 2014 में कहा था कि 2 करोड़ युवाओं को प्रतिवर्ष रोजगार, काला धन लाएंगे और हर गरीब के खाते में 15-15 लाख भेजेंगे। आपके इस वादे को माननीय गृह मंत्री जी ने जुमला घोषित कर दिया। 2019 में पुलवामा के शहीदों के नाम पर आपने वोट मांगा, लेकिन आज तक आपकी ओर से नियुक्त तत्कालीन गवर्नर सत्यपाल मलिक के खुलासे का ना तो आपने जवाब दिया और ना ही उनकी बातों का खंडन किया। मौन तो स्वीकृति का लक्षण होता है। अब 2024 नया जुमला देश जान चुका है, इसलिए जनता झांसे में नहीं आएगी। देश 2024 में भाजपा मुक्त होकर रहेगा। PM Modi ने लाल किले से दिए अपने भाषण में महंगाई का भी जिक्र किया, लेकिन देश लगातार बढ़ती महंगाई से परेशान है, जिस पर कांग्रेस ने वीडियो साझा कर इसे भी जुमला बताया। PM Modi ने दसवीं बार लाल किले पर तिरंगा फहराया था। PM Modi को इससे पहले इक्कीस तोपों की सलामी भी दी गई। स्वतंत्रता दिवस के इस कार्यक्रम में 1800 विशेष मेहमान शामिल हुए, लेकिन पीएम अपने भाषण में कांग्रेस और गांधी परिवार को कोसना नहीं भूले। संसद के मानसून सत्र के दौरान PM Modi मणिपुर पर बोलने से खूब बचे, लेकिन 1800 विशेष मेहमानों के सामने उन्होंने मणिपुर पर मन की बात की। वहीं विपक्ष और कांग्रेस पर हमला बोलते हुए लाल किले की प्राचीर से PM Modi ने कहा, हम भ्रष्टाचार के खिलाफ ईमानदारी से लड़े हैं। परिवारवाद और तुष्टिकरण ने देश का बड़ा नुकसान किया है। लोकतंत्र में ये कैसे हो सकता है कि कोई राजनीतिक दल ये ऐसी विकृति है जो कभी भारत के लोकतंत्र को मजबूती नहीं देगी। परिवारवादी पार्टी, इनका मंत्र है party for the family by the family, उनका राजनीतिक परिवार का, परिवार द्वारा और परिवार के लिए। ये भाई भतीजावाद योग्यता के दुश्मन है, इसलिए परिवारवाद से लोकतंत्र की मजबूती के लिए मुक्ति जरूरी है। तुष्टिकरण ने सामाजिक न्याय को मौत के घाट उतार दिया है। देश विकास चाहता है। देश दो अगर विकसित भारत का सपना साकार करना चाहता है तो किसी भी हालत में देश में भ्रष्टाचार को सहन ना करे। प्यारे परिवारजनों, हमारा महत्वपूर्ण दायित्व है, आपने जैसी जिंदगी जी है, आने वाली पीढ़ी को भी ऐसी जिंदगी जीने के लिए मजबूर करना अन्याय है। विपक्षी दलों की तरफ से PM Modi के इस हमले का जवाब दिया जा रहा है। एनसीपी सांसद सुप्रिया सुले ने PM Modi के परिवारवाद वाले बयान पर कहा है, उन्होंने भ्रष्टाचार, वंशवाद के बारे में बात की, लेकिन वंशवाद तो हर पार्टी में है। मुझे केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह का संसद में दिया गया बयान याद है। उन्होंने कहा था कि अगर आप किसी की तरफ एक उंगली करते हैं तो बाकी तीन उंगलियां आपकी तरफ इशारा करती हैं। मणिपुर को प्यार, देखभाल, करुणा और सहानुभूति की जरूरत है। PM Modi के भाषण को आरजेडी नेता और बिहार के डिप्टी सीएम ने भी राजनीति और अहंकार से भरा करार दिया है। उन्होंने कहा है, आज के दिन उन लोगों को याद करते हैं जिन्होंने आजादी के लिए अपनी कुर्बानी दी, लेकिन आज के दिन भी प्रधानमंत्री अपने भाषण में राजनीति को लेकर आए। लोगों को उम्मीद थी कि वो startup India, make in India, किसानों की आय दुगनी करने जैसे मुद्दों पर बोलेंगे। कोई सत्ता में आए या जाए, कोई भी स्थायी नहीं होता। लोग ये देख रहे हैं कि लोकतंत्र और संविधान खतरे में है, महंगाई और बेरोजगारी पर काम नहीं हो रहा है। कुछ दिन पहले ही प्रधानमंत्री ने दरभंगा एम्स को लेकर झूठ कहा था। विपक्षी माने तो PM Modi का ये भाषण सिर्फ जुमला और झांसे से कम नहीं था, जिस पर PM Modi घिरते नजर आ रहे हैं। PM Modi ने भाषण की शुरुआत में ही मणिपुर का जिक्र किया और वहां के लोगों के प्रति संवेदना जताते हुए कहा कि पूरा देश आपके साथ खड़ा है। यानी तीन महीने बीतने के बाद और विपक्ष के सवाल उठाने के बाद आज PM Modi ने मणिपुर के जख्मों पर मरहम लगाने की कोशिश की। आपको बता दें कि इस बार संसद के मानसून सत्र में विपक्ष ने मणिपुर को लेकर PM Modi उनकी चुप्पी को लेकर कई सवाल उठाए थे। विपक्ष का कहना था कि प्रधानमंत्री मोदी सदन में आकर मणिपुर पर जवाब दें। ये विपक्षी गठबंधन इंडिया का ही दबाव था कि PM Modi ने लाल किले से इस मामले पर बोलते हुए कहा कि मणिपुर में अब शांति है, लेकिन राज्य के हालात क्या हैं ये सब अच्छे से जानते हैं। तो ये थी हमारी स्पेशल रिपोर्ट। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें और शेयर करें। देखते रहिए db live. नमस्कार।